नमस्कार, जैसा कि आप सभी से कहा गया था कि 20 मई से आपकी क्लास 12 की नई वीडियोस अपलोड की जाएंगी चैप्टर फर्स्ट से, और जहां तक हो सकेगा वहां तक मैं अपलोड करूंगा। प्रॉब्लम ये नहीं है कि वो पिछले वीडियो में जो बताए हैं वो आपको यूज़ नहीं आएगा, ऐसा आपकी गलतफहमी है। जो आपको पिछले वीडियो में पढ़ाया गया है वही यहाँ पर भी पढ़ाया जाएगा, नई वीडियोज़ में भी पढ़ाया जाएगा, क्योंकि NCERT से ही मैंने पढ़ाया था और NCERT change नहीं हुई है और ना होती है जल्दी। 10-20 साल तक NCERT में कोई परिवर्तन जल्दी नहीं आता है। तो जो आपको पढ़ाया गया है आप पुरानी वीडियोज़ से भी पढ़ सकते हैं और चाहे तो अभी जो वीडियोज़ आ रहे हैं वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। सिर्फ इसलिए नए वीडियोज़ बनाए जा रहे हैं क्योंकि आपका रिक्वेस्ट था कि वो पुराने वीडियोज़ में क्वालिटी सही नहीं है, साफ दिखाई नहीं देता। ठीक है, मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ। तो जहाँ तक साफ नहीं दिखाई देता चैप्टर नंबर 5-6 तक, वहाँ तक मैं आपको नया वीडियोज़ बना कर दूंगा और उसके बाद कंटिन्यू आपको उसी पुराने वीडियो से ही पढ़ना होगा। हो सकेगा तो मैं पूरा 16 चैप्टर तक कवर कर पाऊँगा, अगर नहीं हो पाता है चूँकि अभी मुझे अपने और भी काम करने हैं तो उसके लिए मुझे समय चाहिए, और वहाँ के लिए भी आपको ये चीज़ समझना होगा कि जहाँ तक आपको मैं क्लास 12 में पढ़ा सकूँ वहाँ तक आप पढ़िएगा, बाकी आप पुराने वीडियोज़ हैं वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। अगर अभी भी चाहें तो अभी भी आप क्लास 12 को वहाँ से पढ़ सकते हैं, बस वहाँ पर क्वालिटी इश्यू है तो इसलिए मैं दोबारा ये वीडियो बना रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। क्लास 12 में जो सबसे पहला चैप्टर आता है वो है जीवों में जनन। हालांकि जो 4 चैप्टर है वो सिंगल यूनिट में है। जीवों में जनन पहला चैप्टर, दूसरा पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, तीसरा मानव जनन, चौथा जनन स्वास्थ्य। ये चारों चैप्टर एक ही यूनिट का कहलाता है जनन यानी रिप्रोडक्शन। जीवों में किस किस प्रकार से जनन होता है हमें यही पढ़ना होता है। अध्याय पहला शुरू करेंगे जो कि है जीवों में जनन यानी reproduction in organisms. सबसे पहले हम ये जानेंगे कि इस अध्याय में आपको क्या बताया जाएगा। तो इस अध्याय में आपको बताया जाएगा कि भिन्न भिन्न प्रकार के जो जीव हैं पृथ्वी पर उनमें जनन कैसे होता है। जनन का मतलब होता है अपने समान संतान उत्पन्न करना। तो संतान उत्पन्न करने की जो प्रक्रिया है वो अलग अलग जीवों में किस प्रकार से होती है, कैसे अलग अलग जीव अपने संतान को जन्म देते हैं, मनुष्य कैसे अपने संतान को जन्म देते हैं, पौधे कैसे नए पौधे बनाते हैं, ये सभी हम आपको इस अध्याय में पढ़ना होगा और बताएंगे हम। सबसे पहला चैप्टर है जीवों में जनन, reproduction in organisms. इसका सबसे पहला टॉपिक है जीवन काल या life span. तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि जीवन काल या life span क्या होता है। याद करते भी चलेंगे। जीवन काल जिसे इंग्लिश में कहा जाता है life span. जीवन काल क्या होता है? किसी भी जीव का जीवन काल का मतलब होता है कि उसके जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु तक का समय।
यहाँ पर जो जीवन काल है उसका मतलब क्या है, किसी भी जीव का जन्म होता है और जब तक उसकी प्राकृतिक मृत्यु होती है तब तक के समय को ही उस जीव का जीवन काल कहा जाता है। मान लो कोई जीव जन्म होता है आज के समय में और 5 साल बाद उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उसका जीवन काल कितना हुआ, 5 वर्ष, यानी 5 वर्ष तक वो जिया। ठीक है, जितना आप जी सको वही आपका जीवन काल है। लेकिन यहाँ पर एक व्यक्ति का जीवन काल हम व्यक्त नहीं करते हैं। हम मनुष्य में अगर किसी व्यक्ति की आकस्मिक मृत्यु हो जाती है 40 साल में ही, तो हम ये थोड़े ना कहेंगे कि मनुष्य का जीवन काल 40 वर्ष है। नहीं, मनुष्य का जीवन काल 70 से 75 वर्ष माना गया है। ये एक एवरेज वैल्यू होती है, यानी कि इसका मतलब होता है कि एक स्वस्थ व्यक्ति जो मानसिक, शारीरिक और सामाजिक रूप से स्वस्थ है वो 70 से 75 वर्ष तक जी सकता है। आकस्मिक मृत्यु हो जाए तो वो उससे पहले भी मर सकता है। तो माना गया है कि इंसानों की जो क्षमता है जीने की वो 70 से 75 वर्ष तक हो सकती है, उससे अधिक भी लोग जी सकते हैं। वो रेयर केस होता है, 100 साल तक भी लोग जीते हैं तो वो रेयर केस है। वहाँ पर जीवन काल में ये नहीं कहेंगे कि मनुष्य का जीवन काल 100 साल होता है, नहीं, ज़्यादातर जो व्यक्ति हैं वो जीते हैं 70 से 75 वर्ष तक ही। तो इसलिए मनुष्य का जीवन काल 70 से 75 वर्ष माना गया है। एक एवरेज वैल्यू ली जाती है। 100 व्यक्ति हैं, 100 व्यक्ति में से देखा गया कि कितने व्यक्ति कितने वर्ष तक जी सकते हैं, तो उसमें पाया गया कि सबसे ज़्यादा संख्या 100 में से 10 व्यक्ति 100 साल जी गए और 100 में से 70 व्यक्ति 70 से 75 वर्ष तक जिए। तो हम क्या मानेंगे कि मनुष्य का जीवन काल 70 से 75 वर्ष होता है, क्योंकि इसी उम्र तक ही लोग जीवित रह पाते हैं, ना तो इससे बहुत ज़्यादा जा पाते हैं ना तो इससे कम। ठीक है, तो हर जीव का भी अलग अलग जीवन काल होता है। जैसे मनुष्य का जीवन काल कितना होता है मैंने बताया। पहले तो ये आप याद करें कि जीवन काल का मतलब क्या होता है। जीवन काल का मतलब होता है जीव का जन्म से लेकर उसकी प्राकृतिक मृत्यु तक का समय उसका जीवन काल कहलाता है। ठीक है, the time period between birth to natural death of an organism is called life span. यानी किसी भी जीव का जन्म होता है और उसकी प्राकृतिक मृत्यु जब होती है तो उसके बीच में जो समय होता है, आज जन्म लिया, 5 साल के बाद उसकी प्राकृतिक मृत्यु हो जाती है तो उसका जीवन काल 5 वर्ष। मनुष्य जन्म लेता है वो लगभग 70-75 वर्ष जीता है, तो इसलिए मनुष्य का जीवन काल 70 से 75 वर्ष माना गया है। यानी मनुष्य का जीवन काल कितना होता है, मनुष्य का जीवन काल 70 से 75 साल माना गया है। अलग अलग जीवों का अपना अलग अलग जीवन काल होता है। कोई भी व्यक्ति, कोई भी जीव, कोई भी सजीव अमर नहीं होता। जो आया है वो जाएगा भी, यानी जिसके जो जन्म लेता है वो मरता भी है। जिस दिन से जीव जन्म लेता है उसी दिन से वो मृत्यु की ओर अग्रसित होने लगता है। यानी जैसे जैसे उसका उम्र बढ़ेगा वो मृत्यु की तरफ भागता है, मतलब वो मृत्यु के करीब पहुंचता है। मनुष्य 50 साल जिया, 60 साल जिया, उसके बाद वो मृत्यु के ही तो करीब पहुंच रहा है। तो इसलिए कहते हैं कि जन्म, जिस दिन मनुष्य जन्म लेता है या कोई भी जीव जन्म लेता है उसी दिन से वो मृत्यु की तरफ अग्रसित होना शुरू कर देता है। यानी जो जीव जन्म लेता है वो मृत भी होता है। कोई भी जीव ऐसा नहीं है जो हमेशा जीवित ही रहे, अमर नहीं होता कोई भी जीव, कोई भी जीव। तो हर जीवों का अपना अलग एक जीवन काल होता है। जैसे हाथी का जीवन काल 65 से 70 साल, यानी हाथी जो है वो जीता है 65 से 70 साल। यहाँ जितनी भी वैल्यूज़ दी गई हैं वो अलग अलग किताबों में आपको 10, 5, 15 का फ़र्क मिल सकता है, तो ये कोई मायने नहीं रखता। याद रखेंगे, हर जो भी आपको जंतु बताए गए हैं उनके अपने अलग अलग स्पीसीज होते हैं, तो उन स्पीसीजों की अपनी अलग जीवन काल होती है। तो किसी किताब में किसी और जीवन जाति की जीवन काल दिया होता है, तो किसी किताब में किसी अन्य जीव का जाति का जीवन काल दिया होता है। तो जो वैल्यू लिखी गई है उसमें कुछ अंतर आपको अन्य किताबों में या वेबसाइट पर मिल सकता है, तो उस पर आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। तो हाथी का जीवन काल होता है 65 से 70 साल। गुलाब का जीवन काल होता है 5 से 7 साल, यानी गुलाब का पौधा 5 से 7 साल तक ही जीता है। अगर आपने आज लगा दिया तो 5 से 7 साल तक जिए दिया, अगर उसे अच्छी तरीके से पानी खाद मिलता रहे तो, सूर्य का प्रकाश मिलता रहे तो। कुत्ता है वो उसका जीवन काल होता है 20 से 25 साल। अब इसमें भी बहुत सारी वैरायटी आती हैं, डॉग की बहुत वैरायटी होती है, कुत्ते के कई प्रकार होते हैं, कई नस्लें होते हैं, तो उनके अपने अलग अलग जीवन काल होते हैं। तो यहाँ पर एक एवरेज माना जाता है कि कुत्ता जो है 20 से 25 साल जीता है। तितली का जीवन काल 1 से 2 हफ्ते होता है, बहुत कम बेचारी जीती है। जो अच्छे लोग होते हैं वो जल्दी चले जाते हैं, तितली अच्छे होते हैं इसलिए वो जल्दी चले जाते हैं। कौवा 15 साल तक जीता है, इसका जीवन काल 15 साल होता है। केले का जीवन काल 25 साल होता है। गाय का जीवन काल 20 से 25 साल होता है। यहाँ पर तोते का हम जानबूझ के लिखे हैं 140 साल। आप सोच रहे होंगे तोता इतना साल जीता है। आप अगर देखेंगे तो तोते के भी अलग अलग जातियाँ होती हैं, अलग अलग वैरायटीज़ होती हैं, तो उनमें आपको बहुत वेरिएशन दिखेगा। कुछ तोते हैं जो 20 से 25 साल तक ही जीते हैं, कुछ तोते हैं 15 से 20 साल जीते हैं, कुछ तोते हैं जो 40 से 45 साल जीते हैं। तो अलग अलग तोते की जातियाँ होती हैं, उनके अलग अलग जीवन काल होते हैं। ये भी आपको बुक में अलग अलग दिख सकते हैं। यहाँ पर एक तोते की ऐसी प्रजाति होती है जो 140 साल तक जीता है, तो इसीलिए हम यहाँ पर लिखे हैं मैक्सिमम जो तोता जी सकता है वो 140 साल।
मगरमच्छ की जीवन काल होता है 60 साल, घोड़े का जीवन काल होता है 50 से 60 साल, फल मक्खी यानी फ्रूट फ्लाई वो 30 दिन जीती है, उसका जीवन काल 30 दिन होता है। धान, चावल, चावल कितने समय तक जीता है? चावल का पौधा 3 महीने 4 महीने में काट लेते हो, उगाते हो, तो वो परिपक्व हो जाता है ना 3-4 महीने में, और उसके बाद उससे जो चावल निकलता है वो बीज के रूप में होता है, और बीज फिर उसके बाद पौधे से अलग हो जाता है, पौधा नष्ट हो जाता है। तो धान भी 3 से 4 महीने तक ही जीवित होता है। कछुआ 100 से 150 साल तक जीता है। बरगद का पौधा 200 साल तक जीवित रहता है। समझ में आया जीवन काल क्या होता है? जीवन काल का मतलब होता है कि किसी भी जीव का उसके जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु तक का समय, या अलग अलग जीवों का अलग अलग होता है। मनुष्य का जीवन काल 70 से 75 वर्ष माना गया है। ठीक है, तो इस टॉपिक को आप जल्दी से लिख लेंगे और उसके बाद हम समझेंगे जनन क्या होता है। आप हेडिंग डालेंगे जीवन काल, life span, और इसमें लिखेंगे कि किसी भी जीव का उसके जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु तक के समय को ही, समय अवधि को ही उसका जीवन काल कहा जाता है। आगे लिखेंगे प्रत्येक जीव का जीवन काल अलग अलग होता है। जैसे मनुष्य एक जीव है जिसका जीवन काल 70 से 75 वर्ष माना गया है। इसी प्रकार अलग अलग जीवों का अलग अलग जीवन काल होता है। कुछ जीवों के जीवन काल निम्न है। इसको आप एक कॉलम में बनाकर लिख लेंगे। NCERT में आपके दिया गया है, कुछ के जीवन काल लिखे गए हैं, कुछ के नहीं लिखे गए, तो वहाँ पर आप नोट कर लेंगे और याद कर लेंगे। ये हो गया जीवन काल से संबंधित बातें, जो सबसे पहला टॉपिक था। अब इसके बाद आता है, यहीं पर मैं बताता हूँ कि जीवन काल है हर जीव का, मतलब हर जो जीव आया है वो मरेगा भी, मृत भी होगा। तो आखिर जब कोई भी जीव जीवित नहीं रहते हैं हमेशा के लिए, तो कैसे हम आज भी उन जीवों को देख पाते हैं? जैसे आम का पौधा हम आज भी देख पाते हैं, पीपल का पौधा आज भी देख पाते हैं, बरगद का पौधा आज भी देख पाते हैं, कुत्ते, बिल्ली, घोड़े, जानवर, इन सभी को आज भी हम देख कैसे पाते हैं जबकि वो सब जीवित नहीं होते ज़्यादा दिन तक। इनका भी एक life span है, 65 से 70 साल तक ये हाथी जीवित रहता है, उसके बाद तो वो मर ही जाएगा। तो आज भी हम कैसे देख पाते हैं? क्योंकि वो मरने से पहले अपने ही समान संतान उत्पन्न कर जाते हैं। समझ में आया? जीवों की जातियों की जो निरंतरता है, मतलब कोई भी जीव अमर नहीं है, बावजूद इसके हम आज भी उस जीव को देख पाते हैं। उसका कारण यह है कि वो मरने से पहले अपने ही समान संतान उत्पन्न कर जाते हैं। और यही कारण है कि आज भी उन जीवों की जातियां पृथ्वी पर बरकरार बनी हैं। और वे जो जनन नहीं कर पाते, जिनको कुछ और प्रॉब्लम्स आती हैं अर्थ पर, वो जनन करके अपनी संख्या नहीं बढ़ा पाते, तो कुछ ही समय में वो पृथ्वी से विलुप्त हो जाते हैं, एक्सटिंक्ट कर जाते हैं। क्योंकि कोई भी जीव अमर तो होता नहीं। मान लो जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे जीव विलुप्त हो गए, डायनासोर विलुप्त हो गया, बहुत सारे जीव ऐसे हैं जो विलुप्त हो गए पृथ्वी से आज के समय में। तो विलुप्त होने का कारण यह है कि वो अपनी संख्या नहीं बढ़ा पाए, जनन नहीं कर पाए, और जब तक वो जीवित रहे तब तक जीवित रहे, जब वो खत्म हो गए तो पृथ्वी से उनका अस्तित्व ही समाप्त हो गया। तो हर जीव की जो जाति है उसकी निरंतरता बनाए रखने के लिए उन्हें जनन करना अनिवार्य है। जनन का मतलब होता है अपने समान संतान उत्पन्न करना। अब हम वही पढ़ेंगे कि जनन क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, इसी को हम देखेंगे। जनन का महत्व समझ में आया कि अगर जनन ना हो तो उस जीव की जाति विलुप्त हो जाएगी पृथ्वी पर। तो जनन बहुत ही अनिवार्य एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा उस जीव की जाति की निरंतरता पृथ्वी पर सदैव बनी रहती है। नेक्स्ट टॉपिक है, हेडिंग डाल के लिखेंगे जनन यानी रिप्रोडक्शन। जनन का मतलब होता है अपने समान संतान उत्पन्न करना। जनन का मतलब अपने समान संतान उत्पन्न करना, ठीक है। तो कोई भी जीव है वो जन्म लेता है, वृद्धि करता है, फिर वयस्क अवस्था में आता है, फिर वृद्धावस्था आती है और अंत में उसकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन वृद्धावस्था से पहले वयस्क अवस्था में वो जनन करता है और अपने समान संतान उत्पन्न कर देता है, जिससे जब वो मर भी जाए तो भी उसका अस्तित्व, उस जीव का अस्तित्व पृथ्वी पर बरकरार रहे उसके संतानों के माध्यम से। यही कारण है कि कोई भी जाति आज अगर देख पा रहे हैं तो उसका कारण है जनन, कि वो जनन करके अपनी संख्या बढ़ाते रहते हैं, जिससे उसकी जाति की निरंतरता बनी रहती है। मैंने बताया ना कि कोई हाथी है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना जिएगा, 65 से 70 साल, तो उसके बाद तो हाथी के समाप्त हो जाना चाहिए पृथ्वी से। लेकिन समाप्त आज भी नहीं है, हाथी आज भी देखते हैं, क्योंकि वो मरने से पहले क्या कर जाते हैं, संतान उत्पन्न कर जाते हैं, संतान उत्पन्न कर जाते हैं, यानी वो जनन करते हैं वयस्क अवस्था में और संतान उत्पन्न कर जाते हैं। मान लो एक हाथी पैदा किया, दो, ठीक है, अब ये 65-70 साल ये जिए, अब इसके बाद ये एक साल से शुरू करेंगे, यानी 0 वर्ष से शुरू करेंगे और 65 से 70 ये जिएंगे, तो टोटल कितना होगा, 65 दूना 130 साल तक हो गए पृथ्वी पर। फिर ये भी जनन करेंगे, फिर नए हाथी आएंगे, फिर ये भी 65-70 साल जिएंगे, फिर ये मरने से पहले हाथी पैदा कर जाएंगे। तो इससे आज भी हम हाथियों को देख पाते हैं। यानी किसी भी जीव को अगर हम देख पा रहे हैं तो उसका रीज़न है कि वो मरने से पहले जनन करते आते हैं, अपने समान संतान उत्पन्न कर जाते हैं, और यही कारण है कि उस जीव की जाति की निरंतरता पृथ्वी पर बनी है। अगर वे जनन नहीं करेंगे तो अगर मान लो ये जनन किए, ये जनन नहीं करें तो क्या होगा, आगे संतान पैदा होंगे नहीं होंगे। तो जब तक 65-70 साल तक अकेले जीवित है तब तक जीवित है, उसके बाद ये पृथ्वी से समाप्त। इनके बाद अब कौन आएगा, नहीं आएगा ना।
बंदर से तो हाथी पैदा नहीं होंगे, हाथी से ही हाथी पैदा होंगे। तो हर जीव की जाति की निरंतरता को बनाए रखने के लिए जनन एक बहुत ही अनिवार्य प्रक्रिया है और सभी जीवों को करना होता है। यानी जनन क्या है? अपने समान संतान उत्पन्न करना जनन कहलाता है। ठीक है, अपने समान संतान उत्पन्न करना जनन कहलाता है। अब जनन कितने प्रकार से होता है? तो पृथ्वी पर जितने भी जीव हैं उनमें जनन सिर्फ दो ही प्रकार से होता है, याद रखेंगे। 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीसीज है ना, उन सभी में जनन सिर्फ दो प्रकार से होता है। या तो उनमें अलैंगिक प्रकार से जनन होगा और या तो उनमें लैंगिक प्रकार से। ठीक है, अलैंगिक जनन यानी asexual reproduction, asexual reproduction और दूसरा sexual reproduction, sexual reproduction. ठीक है, जीवों में दो ही प्रकार से जनन होता है, या तो अलैंगिक जनन होगा और या तो लैंगिक जनन। तो इनमें अंतर क्या होता है, अलैंगिक जनन में और लैंगिक जनन में क्या अंतर होता है, आइए देखते हैं। अलैंगिक जनन में किसी भी लैंगिक अंग की आवश्यकता नहीं होती। पहला पॉइंट याद करिए, अलैंगिक जनन में किसी भी लैंगिक अंगों की आवश्यकता नहीं होती। जैसे इसमें कोई भी वृषण, अंडाशय, ये सब संरचनाएं की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि इनमें युग्मक का निर्माण नहीं होता। तो जब युग्मक का ही निर्माण नहीं होता तो इसमें किसी भी लैंगिक जनन की, लैंगिक अंग की आवश्यकता नहीं होती। दूसरा, इसीलिए इसे अलैंगिक जनन कहते हैं। अलैंगिक मतलब इसमें किसी भी लैंगिक अंग की आवश्यकता नहीं होती। दूसरा, इसमें केवल एक ही जनक, जनक मतलब पेरेंट, जिससे संतान उत्पन्न होना है उसे पेरेंट कहते हैं, एक ही जनक भाग लेते हैं। भाग लेते हैं का मतलब भाग नहीं लेते हैं, मैदान छोड़ के भाग नहीं लेते, पार्टिसिपेट करते हैं, यानी एक ही जनक भाग लेते हैं। आइए लैंगिक जनन को देखें। लैंगिक जनन में पहला पॉइंट, इसमें लैंगिक अंगों की जैसे नर में वृषण व मादा में अंडाशय, ठीक है, की आवश्यकता होती है, इसीलिए इसे हम लैंगिक जनन कहते हैं। दूसरा, इसमें दो विपरीत जनक नर व मादा भाग लेते हैं। ठीक है, अंतर साफ दिखाई दिया। अलैंगिक जनन में एक ही जनक भाग लेते हैं, यानी इनको किसी पार्टनर की जरूरत नहीं होती, ये लव सब के चक्कर में नहीं पड़ते हैं, इनको अकेले या अकेले ही संतान उत्पन्न कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर पार्टनर की आवश्यकता होती है, नर व मादा दोनों चाहिए तभी संतान उत्पन्न होंगे। अकेले किसी नर से संतान उत्पन्न नहीं होता, अकेले किसी मादा से संतान उत्पन्न नहीं होता। संतान उत्पन्न करने के लिए दोनों चाहिए, नर और मादा दोनों चाहिए लैंगिक जनन में। लेकिन अलैंगिक जनन में एक ही जनक से संतान उत्पन्न होती है। ये सबसे बड़ा अंतर है। होता क्या है अलैंगिक जनन को सबसे पहले समझेंगे। अलैंगिक जनन में बहुत सिंपल है। अब हम ये भी देखें कि अलैंगिक जनन किसमें होता है और लैंगिक जनन किसमें होता है। अलैंगिक जनन किसमें होता है? एग्जाम्पल, समस्त एक कोशिकीय जीवों में। अब बताइए एक कोशिकीय जीवों को कौन कौन से जगत में रखा गया है? प्रोटिस्टा में, मोनेरा में भी रखा गया और प्रोटिस्टा में भी। मोनेरा यानी मोनेरा में किसको रखा गया है? जीवाणु, नील हरित शैवाल, कॉमा माइकोप्लाज्मा, ये सब अभी प्रीवियस वीडियो में बताए थे, माइकोप्लाज्मा। दूसरा, एक कोशिकीय जीवों को प्रोटिस्टा में रखा गया है, एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जैसे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना आदि। क्लियर? ये हो गया अलैंगिक जनन। पृथ्वी पर पाए जाने वाले समस्त एक कोशिकीय जीवों, मोनेरा, प्रोटिस्टा वाले जगत वाले जीवों में अलैंगिक जनन होता है। बाकी बचे कौन? कवक, पौधे, जंतु, इन सभी में क्या होता है? लैंगिक जनन होता है। हालांकि आप आगे पढ़े होंगे 11th में कि कवक में अलैंगिक जनन भी होता है, सही है। कुछ कवक ऐसे होते हैं जो एक कोशिकीय होते हैं, उनमें अलैंगिक जनन भी होता है, यानी हम कवक को कह सकते हैं कवक में अलैंगिक और लैंगिक दोनों प्रकार के जनन होते हैं। पौधों में भी शैवाल होते हैं, शैवाल में भी कुछ ऐसे शैवाल हैं जिनमें अलैंगिक जनन होता है। कुछ बड़े पौधे भी होते हैं जिनमें अलैंगिक जनन होता है, तब वहां पर पौधों में हम अलैंगिक जनन को क्या कहते हैं? अलैंगिक जनन को हम कायिक जनन यानी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कहते हैं। जंतु में तो क्या होता है, हमेशा लैंगिक जनन होता है। क्लियर है बातें? ये सब आपको आगे क्लियर और कर दी जाएंगी। अभी आपको सिंपली जानना है कि अलैंगिक जनन क्या होता है, लैंगिक जनन क्या होता है, अंतर क्या है। तो आपने देखा कि अलैंगिक जनन में सिर्फ एक जनक भाग लेता है। जितने भी एक कोशिकीय जीव होते हैं जैसे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लिना, ये सब अपनी संतान उत्पन्न करते हैं अलैंगिक जनन के माध्यम से। अब ये सब करते कैसे हैं? ये सब सिंपल, एक अमीबा है, एक अमीबा है, उसके बीच में उसका केंद्रक है। ये अमीबा सबसे पहले अपने केंद्रक में उपस्थित डीएनए को डबल कर देता है, ठीक है। ये अमीबा है और ये अपने केंद्रक को भी डबल करता है और डीएनए को भी डबल कर देता है, यानी इसका केंद्रक दो भागों में विभाजित हो जाता है और सब में डीएनए की संख्या बराबर होती है। और फिर कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है और केंद्रक का विभाजन होता है। इससे दो नए अमीबा बनते हैं, ठीक है, इससे दो अमीबा बनते हैं, ठीक है। आप सोच रहे होंगे ये तो कोशिका विभाजन हो गया, सही है। Asexual reproduction in unicellular organism is a mode of cell division, यानी हम यहाँ पर यह भी कह सकते हैं cell division is also a mode of asexual reproduction in unicellular organism, यानी कोशिका विभाजन, जैसे कोशिका विभाजन एक कोशिकीय जीवों में होता है, वही प्रक्रिया अलैंगिक जनन ही कहलाती है। कोशिका विभाजन ही अलैंगिक जनन कहलाती है एक कोशिकीय जीवों में, ठीक है। एक कोशिका विभाजित होकर दो कोशिका बना लेती है, यानी एक जनक थे, इन्हें हम जनक कहेंगे, जनक, और ऐसी कोशिका को हम मातृ कोशिका कहते हैं, मातृ कोशिका। और जनक विभाजित होकर दो पुत्री कोशिका बना लेते हैं, ठीक है, नई संतान बनाते हैं ना, इन्हें हम पुत्री कोशिका कहते हैं। तो भैया अकेले जीव है, ये अकेले दो संतानों को पैदा कर दिए। तो हमने यही तो बताया कि अलैंगिक जनन क्या होता है। अलैंगिक जनन में सिर्फ एक ही जनक भाग लेते हैं, एक अकेला जनक दो संतानों को पैदा कर दिया। तो इस प्रकार के जनक को क्या, जनन को क्या कहते हैं, अलैंगिक जनन। इसमें किसी भी लैंगिक अंगों की आवश्यकता नहीं पड़ी, इसको किसी अंग की जरूरत नहीं पड़ी कि हमको वृषण चाहिए, अंडाशय चाहिए तब हम जनन करेंगे, ऐसा कुछ भी इनको आवश्यकता नहीं पड़ती। सिंपल जैसे कोशिका विभाजन होता है, एक कोशिका विभाजित होकर दो कोशिका बनाती है, वही प्रक्रिया अलैंगिक जनन है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि एक कोशिकीय जीवों में कोशिका विभाजन अलैंगिक जनन के समतुल्य होता है, यानी कोशिका विभाजन और अलैंगिक जनन दोनों समान होता है एक कोशिकीय जीवों में। क्लियर। अब यहाँ पर एक चीज आपको बताता हूँ, हर जीव में डीएनए पाया जाता है, हर जीव में डीएनए उसके केंद्रक में पाया जाता है। डीएनए केंद्रक और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में पाया जाता है, लेकिन जो मुख्य कार्य डीएनए का है वो केंद्रक में ही होता है। डीएनए के माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है। ये क्वेश्चन आपसे आईएएस में भी पूछा गया है, तो याद रखेंगे। तो डीएनए सभी जीवों में पाया जाता है। अब एक बात याद रखेंगे कि हर जीव का डीएनए अलग अलग होता है, किसी का भी डीएनए 100% मैच नहीं करता। इनफैक्ट क्या अपने माता पिता से जो उनके पुत्र पुत्रियां होती हैं उनके भी डीएनए 100% मैच नहीं करता। 99.9% अगर मैच कर गया तब भी 0.1% का डिफरेंस जरूर होता है। समझ आया? माता पिता का उनकी संतानों से डीएनए हो सकता है मैच करेगा, ऐसा नहीं है, तभी तो पता लगाते हैं कि कौन किसका बेटा है कौन किसकी बेटी है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करते हैं, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में यही बताया जाता है। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में अगर आप देखेंगे तो ऐसा सटीक नहीं पता चलता कि किसी बच्चे का डीएनए फिंगरप्रिंटिंग उनके माता पिता से एकदम मैच खा रहा है 100%, नहीं। सीरीज देखेंगे तो उसमें पता चलता है थोड़ा बहुत लगता है सिमिलैरिटी माता की तरीके से, थोड़ा बहुत पिता के तरीके से, तब ऐसा माना जाता है कि हाँ ये बच्चा इन्हीं क्या होगा। 100% किसी का भी डीएनए सेम नहीं होता। बताया ना, 99.9% अगर मैच कर गया तो भी 0.1% का डिफरेंस जरूर होता है, ठीक। और हर व्यक्ति हर जीव का डीएनए अलग होता है। हमारा डीएनए अलग, हमारे पिता माता का डीएनए अलग, सबका डीएनए अलग होता है। और डीएनए ही शरीर की संरचना का निर्माण करता है। डीएनए के पास ही सूचना होती है कि शरीर कैसा बनाए। डीएनए के पास ही सूचना होती है कि हाथ की लंबाई कितनी हो, हाथ में कितनी उंगलियां हो, हमारा कलर क्या हो, नाक कितनी लंबी हो, दांत कितने बने, आंख का कलर क्या हो, बाल का कलर क्या हो, ये सारी सूचनाएं डीएनए के पास होती है। और अगर इन सूचनाओं में कुछ भी गड़बड़ी होती है तो इससे शरीर भिन्न बन जाता है। किसी किसी में आपने देखा होगा 5 उंगली की जगह पे 6 उंगली निकल आता है, तो वो जीन की गड़बड़ी से होता है जो डीएनए पर पाया जाता है, उसे हम पॉलीडैक्टाइली रोग कहते हैं। तो जीन में अगर जरा सा भी गड़बड़ी होती है तो उससे शरीर सामान्य से भिन्न बन जाता है। समझ आया कि डीएनए ही हमारे शरीर की संरचना का निर्माण करता है, उसी के पास सूचना होती है कैसा शरीर बनना है, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं जो डीएनए जनक का है वही डीएनए ही तो कॉपी होकर उनके संतानों में आया है। जो डीएनए इनके पास है वही डीएनए इनके पास है, वही डीएनए इनके पास है, मतलब कोई अंतर नहीं हुआ डीएनए में। तो इसलिए जैसा इनका शरीर है, क्योंकि शरीर को बनाने के लिए, शेप बनाने के लिए, आकार बनाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? डीएनए। तो शरीर और आकार इनका जो बनाता है वो डीएनए है, और वही डीएनए इनका शरीर बना रहा है, वही डीएनए इनका शरीर बना रहा है, वही डीएनए इनका शरीर बना रहा है। जब एक ही आर्किटेक्चर एक ही बिल्डिंग को बार बार बना रहा है तो बिल्डिंगें सेम होंगी ना। मतलब जब डीएनए, एक ही डीएनए इसके शरीर को बना रहा है, वही डीएनए इसके शरीर को बना रहा है, यानी इनका शरीर अपने जनक के समान होता है। याद रखेंगे, अलैंगिक जनन में उत्पन्न संतति, अलैंगिक जनन में उत्पन्न संतति यानी संतान अपने जनक के एकदम समान होते हैं, एकदम हूबहू नकल होते हैं, और ऐसे संतानों को हम क्लोन कहते हैं। समझ में आया क्लोन किसे कहते हैं? क्लोन का मतलब एकदम समान हो। ये अपने माता पिता के एकदम समान होते हैं, मतलब अपने जनक के एकदम समान होते हैं, कोई अंतर नहीं होता। रीजन कि इनके डीएनए में कोई चेंज नहीं होता, वही डीएनए है जो उनके माता पिता का है। ठीक है, क्लियर है। अब आइए अलैंगिक जनन को समझते हैं। मैंने आपको बताया कि अलैंगिक जनन में लैंगिक अंगों यानी वृषण और अंडाशय की जरूरत होती है, और इसमें दो विपरीत जनक नर और मादा भाग लेते हैं। आइए देखते हैं होता क्या है। अलैंगिक जनन में नर भाग लेता है और मादा भाग लेती है, यानी स्त्री यानी फीमेल, और यहाँ पर नर में पुरुष या इसे हम मेल कह सकते हैं। होता क्या है, नर में पाया जाता है वृषण और मादा में पाया जाता है अंडाशय। यहाँ पर ऐसे लिखेंगे, कलर चेंज करके तो ज़्यादा सही रहेगा। मादा में पाया जाता है अंडाशय यानी ओवरी यानी टेस्टिस। ठीक है, नर के वृषण में जो कोशिका होती है उसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। अर्धसूत्री विभाजन आपने पढ़ा है बेसिक में कि अर्धसूत्री विभाजन जब किसी कोशिका में होती है तो उसमें उपस्थित जो गुणसूत्रों की संख्या अगर 46 है तो अर्धसूत्री विभाजन से बने 4 कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है, यानी कितने होंगे, 23 23 23 23। यही होता है ना अर्धसूत्री विभाजन, कि जब किसी कोशिका में, वृषण में उपस्थित कोशिका में जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तो उससे अगुणित कोशिका यानी ऐसी कोशिका बनती है जिसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है। ये कोशिका क्या कहलाती है, नर युग्मक। ये कोशिका ही क्या कहलाती है, नर युग्मक। और आपको पता है कि नर युग्मक में कितने कोशिका गुणसूत्र हैं, 23। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एन लिख सकते हैं ना, एन बराबर 23, एन का मतलब आगुणित। आइए मादा में देखते हैं। मादा में उसके अंडाशय में जो कोशिका होती है, अंडाशय की कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है।
अर्धसूत्री विभाजन होता है। और अर्धसूत्री विभाजन होने से इसमें भी जो कोशिका है उसमें 46 गुणसूत्र है, उसमें जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तो उससे जो कोशिका बनती है उसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर भी कौन सा विभाजन होना है, अर्धसूत्री। ठीक है, यानी अंडाशय में क्या बनता है, मादा युग्मक। मादा युग्मक, और मादा युग्मक क्या है, अगुणित होती है ये भी, यानी n बराबर 23, n बराबर 23। अब ड्यूरिंग the sexual intercourse, जब नर और मादा युग्मक आपस में मिलते हैं, इसी को हम कहते हैं रिप्रोडक्शन या सॉरी निषेचन, फर्टिलाइजेशन। तो नर युग्मक और मादा युग्मक जब आपस में मिलेंगे तो एक संरचना निर्मित होती है जिसमें इसके भी गुणसूत्र आएंगे 23 और इसके भी गुणसूत्र आएंगे 23, तो कितना बन जाएगा, 46। 46 गुणसूत्र होंगे ना, 23 गुणसूत्र यहाँ से और 23 गुणसूत्र यहाँ से, 46 गुणसूत्र होते हैं। अब यहाँ पर हमने डबल कलर बनाया है, 23 गुणसूत्र नीला रंग का और 23 गुणसूत्र काले रंग का, क्योंकि हर किसी का डीएनए अलग होता है। गुणसूत्र किससे मिलकर बना होता है, डीएनए से ना। गुणसूत्र किससे मिलकर बना होता है, डीएनए से। तो यहाँ पर आप गुणसूत्र चाहे 23 गुणसूत्र कहिए चाहे 23 डीएनए मान लीजिए, तो 23 डीएनए इनका अलग है, 23 डीएनए इनका अलग है। इन दोनों का डीएनए जब अलग है तो इस दोनों के मिलने से एक नया डीएनए उत्पन्न होता है। जैसे दो कलर होते हैं, अगर हम व्हाइट और रेड को आपस में मिक्स कर दें तो उससे क्या बनता है, पिंक कलर, गुलाबी कलर बनता है। तो उसी तरीके से जब दो अलग अलग डीएनए आपस में मिलते हैं तो उससे एक तीसरा नया डीएनए बनता है और उससे जो संतान उत्पन्न होती है वो अपने ना तो माता के तरीके होगी ना तो पिता के तरीके, बल्कि उनका मिक्सचर होगा, मिश्रित बनेगा। जैसे बताया ना, सफ़ेद रंग है और इसके साथ अगर हम लाल रंग मिला दें तो थोड़ा लालिमा आएगा और थोड़ा सफ़ेदी आएगी, यानी गुलाबी रंग का होगा। ना तो पूरी तरीके से लाल होगा और ना तो पूरी तरीके से सफ़ेद होगा। उसी तरीके से जब अलग अलग डीएनए मिलकर बनते हैं, जब नर का डीएनए अलग है, मादा का डीएनए अलग है, तो इन दोनों के डीएनए से एक जो कोशिका बनती है उसमें जो संतान उत्पन्न होती है उसमें कुछ लक्षण पिता के और कुछ लक्षण माता के होते हैं। एकदम हूबहू माता की तरीके नहीं होता, एकदम हूबहू नर की यानी पिता की तरीके नहीं होता, दोनों का मिश्रित बनता है। समझ में आया? इसको कहते हैं विभिन्नता, वेरिएशन। वेरिएशन क्या होता है? एक ही माता पिता के कोई दो संतानें आपस में बिल्कुल भी समान नहीं होती, इसी को कहते हैं विभिन्नता यानी वेरिएशन। यानी लैंगिक जनन में जो संतान उत्पन्न होती है वो अपने माता पिता के एकदम समान नहीं होती, भिन्न होती है। लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अलैंगिक जनन में जो संतान उत्पन्न होती है वो तो एकदम अपने जनक के समान होती है, इसीलिए हम इन संतानों को क्लोन कहते हैं। लेकिन हम यहाँ पर क्लोन नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पर तो अलग है ना, और अलग होने का कारण क्या है कि इनका डीएनए अलग, इनका डीएनए अलग, इनके इनके डीएनए से मिलने से कोई तीसरा डीएनए बनता है जिसमें इनका भी लक्षण हो और इनका भी लक्षण हो। क्लियर? तो इसे कहते हैं विभिन्नता, वेरिएशन। जब संतान माता पिता से भिन्न हो या थोड़ी माता का लक्षण थोड़ी पिता का लक्षण, तब इसे हम विभिन्नता यानी वेरिएशन कहते हैं। अब हम बात देखेंगे कि आखिर क्या आवश्यकता है कि यहाँ पर अर्धसूत्री ही विभाजन हो रहा है, क्या जरूरी है अर्धसूत्री विभाजन का। अगर हम मान लेते हैं कि इन कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन ना होकर समसूत्री विभाजन हो, तब चलिए देखते हैं क्या होता है। आपको पता है कि समसूत्री विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं आता और सिर्फ दो ही कोशिका बनते हैं, है ना, सिर्फ दो ही कोशिका बनते हैं। इन दोनों को मिटा देते हैं और एक कोशिका विभाजित होकर समसूत्री विभाजन में जो दो नई कोशिका बनती है उसमें गुणसूत्रों की संख्या जनक के समान होती है, यानी इन कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी, 46 46। यहाँ पर भी मान लो तो कि यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन ना होकर क्या हो, समसूत्री विभाजन हो, तब गुणसूत्रों की संख्या में कितना होगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा और सिर्फ दो ही कोशिका बनेगी, 46 इसमें 46 इसमें, यानी मादा युग्मक में 46 और नर युग्मक में 46। तो नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिलेंगे तो कितने गुणसूत्र होंगे, 46 46 कितना हो जाएगा, 92। तो क्या किसी मनुष्य में 92 गुणसूत्र होता है? नहीं होता ना। क्या किसी गुणसूत्र में, किसी को मनुष्य में 92 गुणसूत्र होता है? नहीं, मनुष्य में तो सिर्फ 46 ही गुणसूत्र होता है। और 46 गुणसूत्र में अगर एक दो गुणसूत्र कम या ज़्यादा हो जाए, 46 से अगर 47 हो जाए तो भी रोग उत्पन्न होता है, शरीर विकृत हो जाएगा, गर्दन अलग तरीके से निकलेगा, पेट अलग तरीके से निकलेगा, जो स्त्री होगी वो पुरुष की तरह दिखने लगेगा, जो पुरुष है वो स्त्री की तरह दिखने लगेगा। एक गुणसूत्र के अगर अधिक या कम हो जाने से रोग उत्पन्न हो जाता है, तो अगर 92 गुणसूत्र अगर हो गया तो मतलब वो एलियन हो जाएगा, बहुत ज़्यादा बदलाव आ जाएगा। तो क्या किसी मनुष्य में 92 गुणसूत्र पाया जाता है? नहीं पाया जाता। तो कारण यही है कि जो नया संतान उत्पन्न हो मनुष्य का, उसमें गुणसूत्रों की संख्या 46 ही रहे, इसीलिए कोशिका से जब नरयुग्मक बनता है तो उसमें समसूत्री विभाजन ना होकर अर्धसूत्री विभाजन होता है, जिससे गुणसूत्र की संख्या आधी हो जाए, क्योंकि आधी यहां से आनी है और आधी मादा से आनी है। क्लियर है? समझ में आया कि क्या महत्व है अर्धसूत्री विभाजन का, अर्धसूत्री विभाजन का जनन में, जिससे मानवों में गुणसूत्रों की संख्या 46 बनी रहे। क्लियर? तो जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिलते हैं तो इससे बनता है एक संरचना, एक कोशिका, जिसे हम हिंदी में युग्मनज कहते हैं और इंग्लिश में इसे हम जाइगोट कहते हैं।
और आपको बता दें, हर कोई जीव जिसे हम देख पाते हैं वो एक ऐसी कोशिका से बनता है जिसे हम खुद भी नहीं देख सकते हैं। ये कोशिका कहाँ है? अगर मनुष्य की बात करें तो मनुष्य में स्त्रियों में गर्भाशय में होती हैं। गर्भाशय से पहले ये फैलोपियन नलिका में होती हैं। फैलोपियन नलिका में युग्मनज बनता है और फैलोपियन नलिका से ढुलकते हुए गर्भाशय में आता है और उसी दौरान कोशिका विभाजन शुरू हो जाता है। मैंने बताया ना कि हम छोटे से बड़े कैसे हो जाते हैं, क्योंकि हमारे शरीर की कोशिकाएं विभाजित होती रहती हैं। एक कोशिका विभाजित होकर दो बनाती है, 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, 16 से 32, 32 से 64। तो मल्टीपल टाइम्स में जब बढ़ेंगी कोशिकाएं, जब बढ़ेंगी तो शरीर का आकार भी तो बढ़ेगा। तो हम लोग भी, मतलब हम या आप, हर जीव एक ऐसी कोशिका से बनते हैं जिसे हम खुद भी नहीं देख सकते। वो स्त्री के गर्भाशय में होती है, उसे हम युग्मनज यानी जाइगोट कहते हैं। अब क्या होता है कि हम दिखने लगते हैं, तो यही जाइगोट विभाजित होती है। एक जाइगोट विभाजित होकर, युग्मनज विभाजित होकर दो बनाएगी, यानी ये एक कोशिका है, ये विभाजित होकर दो बनाएंगी, लेकिन दोनों कभी अलग नहीं होती, कोशिका जुड़ी होती हैं। एक कोशिका दो बनाती है, फिर 2 से 4 बनता है, फिर 4 से 8, 8 से 16, 16 से 32, 32 से 64, 64 से 128, 128 से 256, 256 से 512, 512 से 1028, मल्टीपल टाइम्स में ये डिवाइड होती हैं और इतनी कोशिकाओं के समूह बना लेती हैं कि वो दिखने लगती हैं। 9 महीने तक का गर्भावधि होता है और उसी दौरान ये सारी कोशिकाएं विभाजित होकर इतनी कोशिकाएं बनने लगती हैं कि उससे, उन कोशिकाओं से हमारा अंग बनने लगता है, हाथ, पैर, नाक, कान, गला, ब्लड सेल्स सब बनने लगता है और 9 महीने में संतान पूरी तरीके से परिपक्व हो जाता है। अब जब वो बाहर आता है गर्भावधि के बाद, तो वहाँ पर भी उसकी वृद्धि शुरू होती है और वहाँ पर भी उसके शरीर की कोशिकाएँ विभाजित होती हैं और वो छोटे से धीरे धीरे बड़ा होता है, बड़ा होते होते वयस्क हो जाता है। फिर वयस्क होता है तो वो पार्टनर ढूंढता है और उससे फिर जनन करता है, फिर संतान उत्पन्न करता है। लैंगिक जनन ऐसी तरीके से चलता रहता है। यानी जीवों की जातियों की निरंतरता जनन के माध्यम से बनी रहती है। समझ में आया अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन में क्या अंतर है और कैसे कैसे संतान उत्पन्न होते हैं। बस आज का टॉपिक बस इतना ही। आपको थोड़ा सा आपको लिखवाया गया जीवन काल के बारे में, अब थोड़ा और बातें आप लिख लीजिए। जनन क्या होता है, हेडिंग डालेंगे जनन यानी रिप्रोडक्शन, और लिखेंगे जनन का अर्थ है अपने समान संतान उत्पन्न करना। आगे लिखेंगे पृथ्वी पर कोई भी जीव अमर नहीं है, अतः जीवों की जातियों की निरंतरता बनाए रखने के लिए जनन एक आवश्यक प्रक्रम है। प्रत्येक जीव जन्म लेता है, वृद्धि करता है, वयस्क होता है, वृद्धावस्था होती है और अंत में उसकी मृत्यु हो जाती है। परंतु वयस्क अवस्था में वह जीव जनन करता है और अपने समान संतान उत्पन्न कर जाता है, जिससे उसकी जाति की निरंतरता बनी रहती है। अब नेक्स्ट लाइन से हेडिंग डाल के लिखेंगे जनन के उद्देश्य क्या है, पर्पस ऑफ रिप्रोडक्शन। तो जनन के उद्देश्य क्या है, उस जाति की वृद्धि हो, यानी जीवों की जो जाति है उसकी संख्या की वृद्धि हो और उसकी जनसंख्या की वृद्धि हो, समष्टि का संगठन हो, और जीवों की जातियों की निरंतरता बनी रहे इसलिए जनन आवश्यक है। जीवों के लिए विभिन्नता उत्पन्न हो, जीवों में विभिन्नता उत्पन्न हो इसलिए भी जनन आवश्यक है। तो आप सब लिखेंगे, हेडिंग डाल के लिखेंगे जनन का उद्देश्य यानी पर्पज ऑफ रिप्रोडक्शन, और इसमें लिखेंगे जनन जीवों का एक प्रमुख जैविक क्रिया है जिसके उद्देश्य निम्न है। पहला हेडिंग डाल के लिखेंगे जाति वृद्धि यानी पॉपुलेशन ग्रोथ। लिखेंगे जीव जनन करते हैं और अपने समान संतान उत्पन्न करते हैं जिससे उनकी संख्या में वृद्धि होती है। दूसरा हेडिंग डालेंगे समष्टि संगठन यानी पॉपुलेशन ऑर्गेनाइजेशन। डैश करके लिखेंगे समष्टि में भिन्न भिन्न आयु वर्ग वाले जीवों के होने से समष्टि का संगठन होता है। देखिए समष्टि और व्यष्टि में अंतर होता है। व्यष्टि का मतलब एक जीव और समष्टि का मतलब उसी जीव के जातियों की और अधिक संख्या। यानी एक मनुष्य है, मनुष्य की अगर समष्टि की बात करें, समष्टि को जनसंख्या कहते हैं, पॉपुलेशन। तो मनुष्य की जनसंख्या की बात की जाए तो उसमें मनुष्यों को ही काउंट करेंगे। मनुष्य की जनसंख्या मतलब मनुष्य की संख्या कितनी है। अब उसमें हमारे साथ रहने वाले हाथी, घोड़ा और कुत्ता, बिल्ली उनको नहीं जोड़ेंगे। मनुष्य की जनसंख्या का मतलब मनुष्य की ही उसमें संख्या हो। और आपको पता है कि अगर मनुष्य की जनसंख्या को देखेंगे तो उसमें उन सभी जनसंख्या में उपस्थित सभी मनुष्य की आयु समान नहीं होती, भिन्न भिन्न आयु वर्ग के लोग होते हैं। ठीक है, तो इससे यानी जनन से एक जनसंख्या का संगठन होता है यानी समष्टि का संगठन होता है। फिर दूसरा नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे तीसरा, जाति की निरंतरता यानी कॉन्टिन्यूटी ऑफ स्पीसीज। लिखेंगे जनन के माध्यम से ही जीवों की निरंतरता सदैव बनी रहती है। फिर नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे विभिन्नता यानी वेरिएशन। लिखेंगे कि लैंगिक जनन के माध्यम से जीवों में विभिन्नता उत्पन्न होती है, वेरिएशन डेवलप होता है, और जिससे यानी ऐसे लिखेंगे और विभिन्नता ही जैव विकास का एक महत्वपूर्ण प्रक्रम है। जैव विकास का मतलब क्या होता है? जीवों का विकास। एक जीव से दूसरे जीव की उत्पत्ति कैसे होती है वो जैव विकास समझाता है। जैव विकास में विभिन्नता बहुत ही अनिवार्य है। जब धीरे धीरे माता पिता से जो संतान उत्पन्न होती है उनमें जब इनसे थोड़ा सा डेवलप होता है, अनुकूल होते रहते हैं वातावरण से। जैसे आज के टाइम में हम लोग पहले जब छोटे थे तो मोबाइल दूर से ही देखते थे कि आखिर ये है क्या, इसमें क्या चीज़ होता है। आज के समय में बच्चे हर चीज़ मोबाइल में चीज़ें सब कुछ जानते हैं। हालांकि आज मैं भी जानता हूँ, लेकिन आज के समय में जो बच्चे हैं वो एकदम स्टार्टिंग से उस सारी चीज़ों को जानते हैं, तो वो हमसे थोड़ा सा एडवांस निकले उस एज का अगर हम कंपेयर करें तो, अगर हम बचपन के एज को इनसे कंपेयर करें तो हमसे एडवांस है। तो मतलब धीरे धीरे डेवलप होता जाता है, कैरेक्टरिस्टिक बढ़ते जाते हैं। हजारों करोड़ों साल में एक जाति से दूसरी जाति का विकास हो जाता है। जब कोई जीव अपने पूर्वज से भिन्न हो जाता है तब उसे अलग जाति घोषित कर दी जाती है। जैसे हम लोग किससे डेवलप हुए हैं? कपि से, बंदर के समान कपि से ही हम लोग डेवलप हुए हैं। तो हम कपि तो नहीं कहलाएंगे ना, कपि तक का रूप रंग अलग है, लेकिन हम डेवलप उसी से हुए हैं।
तो हम नई प्रजाति हैं उनसे, तो ये विभिन्नता के कारण होता है। लैंगिक जनन में ही विभिन्नताएं होती हैं, अलैंगिक जनन में विभिन्नता कभी नहीं होती, क्योंकि भैया जब एक ही डीएनए है तो इसमें कोई चेंजेस ही नहीं होता है, तो विभिन्नता हमेशा लैंगिक जनन में होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया। तो आपने लिखा कि विभिन्नता जैव विकास का एक प्रक्रम है। अब हेडिंग डालेंगे जनन की विधियां, मेथड्स ऑफ रिप्रोडक्शन। बस यहीं पर रोकेंगे, क्योंकि अब अभी तो मैंने सिर्फ आपको ट्रेलर दिया है कि अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन कैसे होता है, पूरी पिक्चर अभी बाकी है और उसी में आपको अलैंगिक जनन से शुरुआत करेंगे कि जनन की विधियों में अलैंगिक जनन को और विस्तृत पढ़ाएंगे, अलैंगिक जनन कैसे कैसे जीवों में होता है उसकी प्रक्रियाओं के बारे में बताएंगे, फिर हम लैंगिक जनन को आपको पढ़ाएंगे। ठीक, तो आज का टॉपिक बस इतना ही, जिसमें आपने जाना कि अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन में क्या डिफरेंसेस होते हैं, जीवन काल क्या होता है, जनन की विधियाँ, सारी चीज़ें आपने पढ़ा। उम्मीद है कि यह टॉपिक आपको अच्छी तरीके से समझ में आया है। बार बार पढ़िए, इसको अच्छी तरीके से पढ़िए और आगे के टॉपिक्स के लिए आप जुड़े रहें biology चैनल के साथ। धन्यवाद।